हाय एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मैं हरबीर सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Study 24 Official में। तो जैसा आपने टाइटल और थंबनेल में देखा है उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। और इससे भी पहले आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप DSSSB की किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ओनली थ्री हंड्रेड रुपीज़ की मंथली फ़ीस के अराउंड में हमारी एक्सपर्ट टीम आप लोगों के लिए notes, previous years question paper, mock test, even special NTT, librarian, music, PRT, TGT, PGT सभी के लगभग नोट्स अवेलेबल हैं। तो आप आज ही दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। तो अभी आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करने वाले हैं और ये काफ़ी कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही विचलित करने वाली खबर हो सकती है, काफ़ी सैड करने वाली न्यूज़ हो सकती है। तो अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ, MCD PRT 16/17 और 1/18 2018 के लगभग वैकेंसीज आई थी, तो उसको लेके आज बहुत बड़ी खबर आई है जो आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ। हालांकि आप इसे, अ, देख सकते हैं, न्यूज़पेपर की मैं कटिंग है, अ, टेलीग्राम पे डाल दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे ये आप पूरा देख सकते हैं। तो बहुत ही बड़ी खबर आई है। तो ये 2018 में हुई थी परीक्षा, कैट ने पहली नज़र में इन्हें गलत माना। अभी यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ, शिक्षक भर्ती परीक्षा के 10 सवालों की समीक्षा होगी। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ 10 ऐसे सवाल हैं जिनको दोबारा से देखा जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के बता देता हूँ। अ, न्यायाधिकरण ने DSSSB की उन दलीलों को खारिज कर दिया जिसमें कहा गया था कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा पूरी हो गई है। मतलब उन्होंने कहा है, जो दलील दी थी DSSSB ने, कि जो ये भर्ती प्रक्रिया है ये पूरी हो गई है, अब इसमें जो आप ये क्वेश्चनों को दोबारा उखाड़ रहे हैं तो इसका कोई महत्व नहीं बनता। लेकिन यहाँ पे उन, उन सब बातों को खारिज कर दिया और यहाँ पे कहा गया है कि ऐसे में इन, आ, मतलब जो DSSSB ने बोला है, ऐसे में यदि इन सवालों की समीक्षा की जाती है या इसके हिसाब से परिणाम जारी किए जाते हैं तो पूरी नियुक्ति प्रक्रिया गड़बड़ा सकती है, ये जवाब दिया गया है। लेकिन न्यायाधिकरण ने कहा है कि पोस्ट कोड जो यहाँ पे 16/17 और 1/18 है के तहत आयोजित, अ, प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा के 52 प्रश्नों की उत्तर कुंजिका पर आवेदक परीक्षा में पर, अ, आवेदक छात्रों ने आपत्ति दर्ज कराई थी और DSSSB ने विशेषज्ञों की राय के हिसाब से 7 प्रश्नों के आपत्ति को सही मानते हुए परिणाम जारी किया है। पीठ ने कहा कि तथ्यों से जाहिर होता है कि DSSSB ने याचिकाकर्ताओं, याचिकाकर्ताओं द्वारा भेजे गए आपत्तियों पर विचार नहीं किया। यहाँ पे देखो, इन पे दोबारा विचार किया जाएगा और जो DSSSB की मांग है उसको खारिज कर दिया गया। हालांकि ये भर्ती बहुत समय से विवादों में रही है, जैसा आप लोग जानते हैं, लेकिन और जो बच्चे बहुत निराश होकर बैठे हैं उनके लिए हो सकता है कि बड़ी अच्छी खबर हो, लेकिन जो लोग नौकरी कर रहे हैं उनके लिए बड़ी ये परेशान करने वाली खबर हो सकती है। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो ये आदेश जारी किया है। न्यायाधिकरण ने यह आदेश आशीष कंचप, प्रीति और अन्य की ओर से अधिवक्ता नरेश कौशिक द्वारा दाखिल याचिका पर किया है। उन्होंने याचिका में प्राथमिक शिक्षक भर्ती के 2018 में आयोजित परीक्षा में गलत उत्तर कुंजी के साथ 10 सवाल पूछने का आरोप लगाते हुए इसे सही करने और इसके हिसाब से अंत सॉरी अंक देकर परिणाम जारी करने का आदेश देने की मांग की थी। मतलब जो 10 सवाल हैं उनको दोबारा से देखा जाए और उसके हिसाब से Result जारी किया जाए। तो यहाँ पे देखो, मैं अगर सिंपल शब्दों में आपको बताऊँ, DSSSB बोल रहा है कि अब तो हमने Result वगैरह सारी प्रक्रिया पूरी कर ली है। ऐसे में अगर ये दोबारा से मांग उठाते हैं, दोबारा से उस चीज़ों को देखा जाता है, तो पूरी भर्ती प्रक्रिया खराब हो जाएगी, गड़बड़ा जाएगी। लेकिन यहाँ पे बोर्ड ने कहा है, जो बच्चों ने मांग उठाई थी कि ये जो 10 क्वेश्चन है दोबारा देखे जाए और इसके बाद परिणाम जारी किया जाए। तो अब देखते हैं क्या होता है। हालांकि जो COURT है उसने ये कहा है कि इनको दोबारा से देखा जाएगा और उसके बाद हो सकता है कि दोबारा से Result जारी किया जाए। ऐसे में जो लोग नौकरी कर रहे हैं उनकी भर्ती पे ज़रूर ये खतरा दिख रहा है। तो देखो, ये तो मैं आपको सिर्फ जानकारी दे रहा हूँ, मेरी तरफ से इसमें कुछ नहीं है। और देखो, COURT सबसे बड़ा होता है, हम आप उसमें कुछ नहीं कर सकते। और देखते हैं क्या होता है। आप लोग अपने राय ज़रूर दे सकते हैं कमेंट करके, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे मैं ये जो पूरा पेपर है वहाँ पे डाल देता हूँ, और आगे और भी जो कोई खबर मिलेगी इससे जुड़ी हुई वो मैं आप लोगों को दे दूँगा। सो thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। जय हिंद।